वेरी गुड आफ्टरनून दोस्तों, welcome to Nalanda academy. मैं संदीप गुप्ता नालंदा अकेडमी के इस यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज चौदह सितंबर, चौदह सितंबर आज नहीं आज का दिन ही हम हर साल किस दिन के रूप में मनाते हैं, तो आज का दिन हम हर साल ही हिन्दी भाषा दिवस के रूप में मनाते हैं। अब ये क्यों मनाया जाता है दोस्तों, तो इस पर कुछ बात करते हैं। तो देखिए होता क्या है कि दोस्तों हमारा देश यानी भारत एक विशाल देश है, एक बहुत विशाल देश है जहाँ पे बहुत सारी भाषाएँ और धर्मों के लोग एक साथ निवास करते हैं। और ऐसे में क्योंकि जब बहुत सारे धर्म यहाँ पे रहते हैं, बहुत सारी भाषाओं के लोग यहाँ पे रहते हैं, तो ऐसे में किसी एक भाषा को यहाँ की राष्ट्रभाषा घोषित करना या राष्ट्रभाषा बनाना शायद सही नहीं रहता है। और इस बात को लेकर हमारे जो संविधान निर्माता थे उनके बीच में बहुत सारी डिबेट्स हुई, बहुत सारी बहस हुई कि आखिर क्या किया जाए, किस भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया जाए। और अल्टीमेटली ये निकल के आया कि ठीक है, भारत में किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं दिया जाएगा, क्योंकि यदि किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया जाता है तो जो बाकी भाषी लोग हैं, जैसे कि आप हिंदी को दे देते हैं तो बाकी उड़िया, मलयालम, तेलुगु, तमिल बोलने वाले या किसी और भाषा को देते हैं तो दूसरे भाषा बोलने वाले लोग शायद उस चीज़ के लिए दुखी हो जाते हैं या उनके साथ ये अन्याय कह सकते हो या उनके साथ सही नहीं होता, क्योंकि सबको अपनी मातृभाषा या अपनी भाषा से प्रेम होता है, अपनी भाषा से प्यार होता है। तो ऐसे में क्योंकि हमें सबकी भाषाओं का सम्मान रखना है, हमें सबकी भाषाओं का सम्मान करना है, जितने भी धर्म है, जितनी भी भाषा है, उन सबका सम्मान करते हुए किसी को भी हमें ऊँचा नहीं दिखाना, ना ही हमें किसी को नीचा दिखाना है। तो एक कंक्लूजन ये निकला कि ठीक है, किसी भी भाषा को हम राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं देंगे। तो दोस्तों आपको ये पता ही होगा कि भारत में कोई भी एक राष्ट्रभाषा नहीं है, भारत में किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं दिया गया है। हिंदी और इंग्लिश जो है वो सिर्फ और सिर्फ क्या है, तो वो सिर्फ और सिर्फ हमारे यहाँ पे एक ऑफिशियल भाषा है, आधिकारिक भाषा है, ना कि राष्ट्रभाषा है। ठीक है, तो पहला इशू तो ये आया था कि आखिर क्या किया जाए, तो यहाँ पे हिंदी को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं दिया गया। हिंदी एक ऐसी भाषा है जो कि क्या है, एक आधिकारिक भाषा है। और आपको पता ही होगा कि सबसे पहले हम देखते हैं कि अनुच्छेद उनतीस, अनुच्छेद उनतीस क्या कहता है, तो अनुच्छेद उनतीस यानी आर्टिकल उनतीस कहता है कि अल्पसंख्यक वर्ग के हितों का संरक्षण किया जाएगा, और ये ना सिर्फ धर्म के आधार पर किया जाएगा बल्कि उनकी भाषा के आधार पर ही किया जाएगा। यानी कि जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं वो सिर्फ धर्म के आधार पर ही नहीं होंगे, सिर्फ अपनी संख्या के आधार पर ही नहीं होंगे, बल्कि भाषा के आधार पर भी होंगे। यदि भाषा के आधार पर कोई ऐसा कम्युनिटी है जिनकी संख्या कम है तो उन्हें क्या दिया जाएगा, उन्हें संरक्षण दिया जाएगा। आर्टिकल उनतीस क्या कहता है कि भाषा के आधार पर भी हम अल्पसंख्यक वर्ग के हितों का संरक्षण करेंगे। और अनुच्छेद तीस हमारा क्या कहता है, तो अनुच्छेद तीस हमारा कहता है कि उन्हें अपनी शिक्षा, अपनी आ, अपनी मातृभाषा को बचाए रखने के लिए और अपनी मातृभाषा के प्रचार प्रसार के लिए उन्हें शिक्षा संस्थानों की स्थापना करने और उनका प्रशासन करने का भी अधिकार होगा। यानी कि कोई ऐसा वर्ग जिसकी अल्प भाषा है, जिसकी जो अल्पसंख्यक है, जिसकी भाषा अल्प आ, बहुत कम लोगों द्वारा बोली जाती है, तो उसे अपनी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, साथ ही अपनी शिक्षा को, अपनी भाषा को बनाए रखने के लिए उसे अपनी मातृभाषा में शिक्षा संस्थानों की स्थापना करने और उसमें एजुकेशन देने और उसमें प्रशासन करने का अधिकार दिया गया। तो यहाँ पे आपको पता ही होगा कि ये दोनों जो हमारे आर्टिकल हैं दोस्तों, ये फंडामेंटल राइट्स के आर्टिकल कहाँ के हैं, ये फंडामेंटल राइट्स यानी कि मूल अधिकारों में ये बात कही गई है। यानी कि ये ऐसे अधिकार है जिनको कोई भी, यानी कि कोई भी गवर्नमेंट, हमारी संसद कभी भी हटा नहीं सकती है। जहाँ पे संविधान निर्माताओं ने जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं, जो जिनकी भाषा बहुत कम लोगों द्वारा बोली जाती है, उनके वर्ग के हितों का संरक्षण करके गए हैं, उनकी भाषाओं का संरक्षण करके गए हैं, ताकि उनकी भाषा को कभी भी किसी भी प्रकार की ठोस ना पहुँचे, ना ही उनकी भाषा के साथ में कभी भी कोई प्रॉब्लम आ सके। तो यहाँ पे अनुच्छेद उनतीस और तीस इस बारे में बात करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं दोस्तों कि जहाँ पे अनुच्छेद 120 कहता है कि हिंदी और अंग्रेजी जो है वो संसद की कामकाजी भाषा होगा, कामकाजी भाषा होगी। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो आर्टिकल 120 है, जो अनुच्छेद 120 है, वो कहता है कि हिंदी और अंग्रेजी को संसद की कामकाजी भाषा होगी, ठीक है। संसद की कैसी भाषा होगी? ये कामकाजी भाषा होगी। पर यदि कोई सक्षम नहीं है, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश कैसी है? संसद की कामकाजी भाषा है, ठीक है, कामकाजी भाषा है, लेकिन यदि कोई व्यक्ति या कोई सांसद इसमें बोलने में सक्षम नहीं है, हिंदी और अंग्रेजी बोलने में सक्षम नहीं है, तो उसे सभापति की परमिशन से, जो भी चेयरपर्सन होगा लोकसभा में अध्यक्ष और राज्यसभा में सभापति, उसकी परमिशन से अपनी मातृभाषा में बोलने का, अपनी बात रखने का अधिकार होगा। साथ ही जब वो अपनी मातृभाषा में अपनी बात रखेगा तो उसकी जो हिंदी और अंग्रेजी अनुकरण है वो अन्य सांसदों को उपलब्ध कराई जाएगी, ठीक है, क्योंकि उसने अपनी लैंग्वेज में रखा तो बाकियों को समझ नहीं आया, तो उस कंडीशन में उसकी लैंग्वेज से कन्वर्ट करके, उसकी लैंग्वेज का अनुकरण करके, ट्रांसलेट करके बाकी सांसदों को हिंदी और अंग्रेजी में उपलब्ध कराया जाएगा। ये हमारा आर्टिकल 120 कहता है, ठीक है। इसके अलावा यही चीज़, जो सेम चीज़ जो हमारे 120 में संसद के लिए कही जाती है, वही सेम चीज़ अनुच्छेद 210 में राज्य विधानमंडल के लिए कही जाती है कि राज्य विधानमंडल जो है, आर्टिकल 210 कहता है कि राज्य विधानमंडल की आधिकारिक भाषा हिंदी और अंग्रेजी हो सकती है, लेकिन इसके अलावा यदि कोई ऐसा राज्य जहाँ पे इसके अलावा यानी हिंदी और अंग्रेजी के अलावा कोई ऐसी भाषा है जो वहाँ पे आधिकारिक तौर से बोली जाती है, ठीक है, हिंदी और अंग्रेजी के सिवा कोई ऐसी भाषा है जो आधिकारिक तौर से बोली जाती है, तो वहाँ पे उस भाषा का प्रयोग किया जा सकता है, वहाँ पे उस भाषा का प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है, और उसे वही दर्जा प्राप्त होगा, यानी कि उस भाषा को, जैसे मान लीजिए आंध्रा में तेलुगु, तो उसे वहाँ पे उस भा वही दर्जा प्राप्त होगा जो कि यहाँ पे हिंदी भाषा को प्राप्त है, ठीक है दोस्तों, तो उसे वही दर्जा प्राप्त होगा जो यहाँ पे हिंदी भाषा को प्राप्त है या हिंदी भाषा को संसद में दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे 210 अनुच्छेद जो 210 है वो राज्यों में भी भाषा की गरिमा, उनकी इंपॉर्टेंस को बनाए रखने की बात करता है या उनकी इंपॉर्टेंस को बनाए रखने का काम करता है कि ठीक है, केंद्र में संसद में आप हिंदी और अंग्रेजी को रख सकते हैं, लेकिन राज्यों के पास अपनी मातृभाषा या अपनी राज्य भाषा को भी बराबर से दर्जा दिया गया है, बराबर का इंपॉर्टेंस दिया गया है, उन्हें कहीं भी हिंदी और इंग्लिश से कम नहीं रखा गया है, ना ही कम आका गया है, उन्हें उतना ही इंपॉर्टेंस, उतना ही महत्व दिया गया है जितना कि केंद्र में हिंदी और इंग्लिश को दिया गया है। तो मान लीजिए अपना एमपी है, यूपी है, राजस्थान है, यहाँ पे जो विधानसभाएं हैं वो हिंदी और इंग्लिश में काम करती है, लेकिन जो साउथ की हैं जहाँ पे हिंदी नहीं समझ पाते हैं तो वहाँ पे वो लोग अपनी लैंग्वेज, जो भी उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज है, जो उनकी राजभाषा है, जो उनकी राज्य की भाषा है, उसमें वो काम कर सकते हैं, ठीक है, वहाँ पे कोई इशू नहीं है, उनको इक्वल दर्जा दिया गया है, उनकी इंपॉर्टेंस को बराबर रखा गया है, जैसे भी जैसे कि संसद में हिंदी और अंग्रेजी को रखा गया है। तो ये बात करता है कि राज्य विधानमंडल जो है वहाँ पे अंग्रेजी और हिंदी में बात कर सकते हैं, लेकिन यदि वो नहीं समझते तो वहाँ पे जो भी ज़्यादातर लोगों द्वारा बोली जाती है उस भाषा में भी उस राज्य विधानमंडल में काम हो सकता है, ये अनुच्छेद 210 कहता है। चलिए इसके बाद अनुच्छेद तीन सौ इकतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक की जो भाषा है, जो इक्यावन आर्टिकल है, वो हमारे भाषा के संबंधी विशेष प्रावधान करते हैं। क्या है? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन के बीच में भाषा संबंधी विशेष प्रावधान किए गए हैं, तो पता ही होगा आपको, है ना दोस्तों। तो अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक भाषा संबंधी विशेष प्रावधान है, वो क्या क्या है? तो देखिए, पहली बात तो आपको पता ही होगा दोस्तों कि जो अनुसूची आठ है हमारी, जो शेड्यूल एट है, उसमें कितनी भाषाओं को, तो उसमें बाईस भाषाओं को हमारी संसद द्वारा, हमारे संविधान द्वारा ही मान्यता दी गई है। क्योंकि आपको पता है कि भारत एक विशाल देश है जहाँ पर कई सारी भाषाएँ और हज़ारों बोलियाँ बोली जाती हैं, जिसमें से बाईस भाषाओं को ऑफिशियली तौर पे संसद हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा, संसद द्वारा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे संविधान में मान्यता दी गई है। अब आपको पता ही होगा कि जब संसद का, जब संविधान का निर्माण हुआ था उस समय चौदह भाषाएं इसमें थी। कितनी भाषाएं थी दोस्तों? तो संसद में जब हमारे संविधान का निर्माण हुआ नाइनटीन फोर्टी नाइन में, तब उसमें चौदह भाषाएं थी, लेकिन अभी कितनी भाषाएं हैं? अभी बाईस भाषाएं इसमें हो गई हैं। कैसे हो गई? तो दोस्तों इसमें कुछ भाषाओं का समावेश बाद में कर दिया गया आठवीं अनुसूची में, यानी कि आठ भाषाओं को बाद में इसमें शामिल कर दिया गया। और वो भाषाएँ कौन कौन सी हैं दोस्तों? तो वो भाषाएँ हैं हमारी कौन कौन सी? तो देखिए, पहले चौदह भाषाएं कौन कौन सी थी? तो चौदह भाषाएं थी हमारी असमिया, बांग्ला, बोडो, डोंगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, काश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, सिंधी, है ना। तो ये दोस्तों भाषाएं अब हमारे इसमें हैं। अब इसमें हुआ क्या है कि इसमें देखिए सिंधी भाषा जो है, ठीक है, तो सिंधी भाषा को उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, सिंधी भाषा को, ठीक है, सिंधी भाषा को इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है, है ना, उन्नीस सौ सड़सठ में। इसके बाद इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ बावन में कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को जोड़ा गया है। और लास्ट में दो बानवे में संविधान संशोधन हुआ दो हज़ार तीन में, जिसमें डोंगरी, मैथिली और संथाली तथा बोडो को जोड़ा गया है। इस प्रकार अभी कितनी भाषा हैं? इस प्रकार अभी टोटल बाईस भाषा हैं, जिसमें से बाकी भाषाएं चौदह पहले से थी और सिंधी, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली भाषाओं को बाद में संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। और इस प्रकार टोटल अब आठ भाषा जोड़ने के साथ ही बाईस भाषाओं को संविधान में कुल मिला के मान्यता दी गई है, संविधान में उसको ऑफिशियल तौर पर रखा गया है। और इसके साथ ही जो भाग अठारह है हमारा संविधान का भाग अठारह, ये भी राजभाषा के बारे में बात करता है। क्या बोलता है दोस्तों? ये भी राजभाषा के बारे में बात करता है, जिसमें तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक बात कही गई है, जिसमें तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन अनुच्छेद तक बात कही गई है इनके बारे में, जिसमें से अध्याय एक क्या है, तो अध्याय एक जो है वो संघ की भाषा की बात करता है, जिसमें तीन सौ तैंतालीस और तीन सौ चवालीस आर्टिकल में आता है, ठीक है। अध्याय एक जो है वो संघ की भाषा की बात करता है, जिसमें तीन सौ तैंतालीस और तीन सौ चवालीस आर्टिकल की बात होती है। अध्याय दो जो है वो हमारा, जो अध्याय दो है, ये प्रादेशिक भाषा की बात करता है, जिसमें तीन सौ पैंतालीस से तीन सौ सैंतालीस तक आर्टिकल की बात की गई है, ठीक है, तीन सौ पैंतालीस से तीन सौ सैंतालीस। इसके बाद जो अध्याय तीन है हमारा, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय और आदि की भाषा, जिसमें आप अध्यादेश भी इंक्लूड कर सकते हैं, इसमें हमारे तीन सौ अड़तालीस से तीन सौ उनचास तक की बात की गई है। और इसके बाद जो हमारे चौथा अध्याय है, जिसमें विशेष निर्देश दिए गए हैं, इसमें तीन सौ अड़तालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक बात कही गई है। इस प्रकार इनका डिवाइडेशन किया गया तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक इस प्रकार से डिवाइडेशन दोस्तों किया गया कि इन आर्टिकल में संघ की भाषा, इन इन आर्टिकल्स में आ, सब प्रादेशिक भाषा यानी प्रदेश के लिए भाषा की बात की गई है, इन इन आर्टिकल्स में या इन इन अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय अध्यादेश जो भी जारी किए जा रहे हैं राष्ट्रपति द्वारा, उनके लिए भाषा का प्रावधान किया गया किस भाषा में वो काम कर सकते हैं, और बाकी जो बच्चे आर्टिकल्स उसमें विशेष निर्देश दिए गए भाषाओं से संबंधित, ठीक है।
इसके बाद देखिए दोस्तों, हमारा अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस क्या कहता है, हम समझ लेते हैं कुछ जो आर्टिकल मैन मैंने आर्टिकल्स हैं। तो हमारा आर्टिकल जो है वो तीन सौ जो तीन सौ तैंतालीस एक है, वो क्या कहता है, वो हिंदी को राजभाषा का दर्जा देता है। वो कहता है कि हिंदी जो है वो क्या होगी, तो हिंदी राजभाषा होगी, ठीक है, हिंदी राजभाषा होगी। और आपको पता ही होगा दोस्तों कि जब हमारा संविधान बन के तैयार हुआ, जब संविधान बनाना बन रहा था, तो उस समय संविधान निर्माताओं के बीच में बहुत सी बहस हुई कि हिंदी को क्या राजभाषा का दर्जा दिया जाए कि नहीं दिया जाए। इस पर काफ़ी बहस हुई और उस बहस के बाद ये ऑफिशियली आप कह सकते हो कंक्लूजन निकला कि इसको एक आधिकारिक भाषा बना दिया जाए। क्या बना दिया जाए, एक आधिकारिक भाषा बना दी जाए, एक ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी जाए, ठीक है, ना कि राष्ट्रभाषा या नेशनल लैंग्वेज नहीं बनाया जाएगा। और साथ में ये भी लिखा गया कि अंग्रेजी को भी हम पंद्रह साल तक के लिए संसद की भाषा बना रहे हैं, यानी कि आधिकारिक भाषा बना रहे हैं संसद की। अंग्रेजी को कब तक के लिए, पंद्रह साल के लिए, आने आगे आने वाले पंद्रह सालों के लिए अंग्रेजी को भी संसद की आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया जाएगा। इसके बाद संसद चाहे तो इसे आगे बढ़ा सकती है या फिर इसे चाहे तो हटा सकती है। किसको, अंग्रेजी को चाहे तो संसद ऑफिशियल लैंग्वेज यानी आधिकारिक भाषा में के लिए आगे बढ़ा भी सकती है और चाहे तो हटा भी सकती है, उसके ऊपर है, ये संसद पर छोड़ दिया था, ठीक है। और साथ में ये भी लिखा गया उसमें कि जो हमारी गिनती है, जो हमारे न्यूमेरिकल्स हैं, उसमें क्या करेंगे, तो उसमें ऐसा होगा कि जो हमारी एक दो तीन, इसे हम इंडियन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड जो होता है one two three four five, ठीक है, इसमें लिखेंगे, ठीक है, इसमें लिखेंगे जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड जो अंतर्राष्ट्रीय मानक है उसमें लिखेंगे, लेकिन इसको हम वन टू थ्री फोर ना पढ़ के एक दो तीन चार पाँच ही पढ़ेंगे, क्योंकि आपको पता ही होगा कि जो देवनागरी लिपि है उसमें एक दो तीन चार पाँच है ना, छः सात ऐसे कुछ लिखते हैं दोस्तों। लेकिन यहाँ पे कहा गया कि ठीक है, आप लिखने के लिए न्यूमेरिकल्स का इंग्लिश में का ही प्रयोग कर सकते हैं, जो इंग्लिश लैंग्वेज है, जो इंग्लिश न्यूमेरिकल्स है उनका प्रयोग कर सकते हैं और उन्हें हम हिंदी में ही पढ़ेंगे। तो यहाँ पे बात कही कि न्यूमेरिकल्स को आप लिखेंगे इंटरनेशनल लैंग्वेज, जो इंटरनेशनल मानक है, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उस पर, लेकिन उसको पढ़ेंगे हम हिंदी लैंग्वेज की में, यानी देवनागरी लिपि में ही उसको पढ़ लेंगे और हिंदी के लिए देवनागरी लिपि में उसको नहीं लिखेंगे। तो ये हमारे तीन सौ इकतालीस एक में ही बात कही गई है दोस्तों, ठीक है। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद आता है हमारा अनुच्छेद तीन सौ पैंतालीस। तीन सौ पैंतालीस क्या कहता है, तो एक राज्यों की आधिकारिक भाषा की बात करता है। ये कहता है कि राज्यों की जो आधिकारिक भाषा है वो क्या होगी, तो हिंदी और अंग्रेजी होगी, ठीक है। राज्यों की आधिकारिक भाषा हिंदी और अंग्रेजी होगी, अथवा ये भी कहा गया है कि या फिर क्या हो सकता है कि जो भी उस राज्य में आधिकारिक तौर पर ज़्यादातर लोगों के द्वारा भाषा बोली जाती है उसे भी उस राज्य के लिए आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया जा सकता है, ठीक है। जो भी उस राज्य में ज़्यादातर लोगों के द्वारा भाषा बोली जा रही है उसे उस राज्य में आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया जा सकता है। वहाँ पे सरकारी कामकाज को उस भाषा में काम किया जा सकता है, यानी उस राज्य में सरकारी कामकाज भी उस भाषा में किया जा सकता है, जितना भी कार्य का काम है उसे उस लैंग्वेज में किया जा सकता है। हालांकि जब भी ये बात कही गई कि लेकिन जब भी राज्य सरकार को केंद्र से काम करना होगा, यानी कि राज्य सरकार अपने आपस में या विधानसभा में अपने आपस के जितने भी काम है उसे उस लोकल लैंग्वेज में कर सकती है, अपनी राज्य भाषा में कर सकती है। लेकिन यदि राज्य सरकार को केंद्र सरकार से कुछ काम करना है या उससे कोई बात करनी है तब उसे उसी भाषा का प्रयोग करना होगा जो केंद्र में आधिकारिक स्तर पर यूज़ की जा रही है, अर्थात हिंदी भाषा में। यदि राज्य सरकार को यदि राज्य सरकार को केंद्र सरकार से बात करनी है तो उसे उसी भाषा का प्रयोग करना होगा जो केंद्र में आधिकारिक स्तर पर यूज़ की जा रही है। और केंद्र में आधिकारिक स्तर पर अभी हमारे पास दो लैंग्वेज यूज हो रही है, एक तो हिंदी और इंग्लिश, यानी कि इन दोनों में से किसी एक लैंग्वेज को उनको यूज करना होगा केंद्र से बात करने पर। लेकिन राज्य स्तर पर वो अपनी लोकल लैंग्वेज में बात कर सकते हैं, लोकल लैंग्वेज में अपने काम कर सकते हैं।
ठीक है दोस्तों, तो इस चीज़ का ध्यान रखा गया है। इसके बाद फिर हमारा तीन सौ अड़तालीस आता है। तीन सौ अड़तालीस क्या कहता है? तो तीन सौ अड़तालीस कहता है उच्च अदालत। अब उच्च अदालत की आधिकारिक भाषा क्या होगी? अंग्रेजी होगी। अब उच्च अदालतें कौन सी हैं? जिसमें सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और हमारे अध्यादेश यानी ऑर्डिनेंस की बात आती है। ठीक है, हमारे ऑर्डिनेंस की बात आती है। इसमें वो क्या कहते हैं? तो इसमें वो ये कहते हैं कि हमारे जितनी भी उच्च अदालतें हैं, है ना, उच्च अदालतों में सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय, हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय और अध्यादेश यानी कि ऑर्डिनेंस जिसे राष्ट्रपति जारी करता है, इनके लिए आधिकारिक भाषा अंग्रेजी होगी। यानी ये लोग जो अपना कार्य करेंगे ये अंग्रेजी में करेंगे, ताकि लैंग्वेज का बैरियर कभी भी ना आए, लैंग्वेज बैरियर ना हो, क्योंकि हिंदी भाषी लोगों के लिए तो हिंदी भाषा में काम हो जाएगा, लेकिन यदि सुप्रीम कोर्ट हिंदी में कार्य करेंगे और मान लीजिए साउथ से या नॉर्थ ईस्ट से किसी व्यक्ति को अपना कार्य कराना है या कोई लॉयर आके यहाँ पे काम करता है या कोई पिटिशनर आके यहाँ पे अपनी पिटिशन डालता है तो उसे फिर प्रॉब्लम ना जाए, इसलिए उच्च अदालतों के लिए जो भाषा का काम किया वो ऑफिशियल लैंग्वेज जो दी गई उसको अंग्रेजी दी गई, क्योंकि ये ऐसी लैंग्वेज थी जिसको पूरे भारत में आसानी से सब लोग पढ़ते थे और समझते भी थे। हिंदी चाहे वो ना भी देखें लेकिन इंग्लिश पढ़ते थे और समझते थे, और इस कारण से इसे अंग्रेजी भाषा को दर्जा दिया गया, क्योंकि क्या जो उच्च अदालतें हैं जैसे कि हमारी सुप्रीम कोर्ट, वो पूरे भारत की न्यायालय है, जो पूरे भारत की न्यायपालिका है, वो पूरे भारत के लिए न्यायालय का न्याय का काम करती है, तो वहाँ पे लैंग्वेज बैरियर नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो पूरे देश की न्यायपालिका, सब सर्वोच्च न्यायपालिका कहलाती है, तो वहाँ पे लैंग्वेज बैरियर ना हो, इस कारण से उसकी यानी कि उच्च अदालतों की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो क्या रखी गई, वो अंग्रेजी रखी गई। और दोस्तों साथ ही इस बात का भी अगली स्लाइड में देखते हैं, और देखिए क्या है 350। तो 350 क्या कहता है अनुच्छेद हमारा, 350 अनुच्छेद कहता है कि सामान्य नागरिकों को ध्यान में रखते हुए भी भाषाओं का उपयोग करने की बात कहता है। अर्थात ये कहा गया कि इसके साथ साथ हमारे संविधान निर्माताओं ने इस बात का भी ध्यान रखा है कि यदि हमने ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी है कि संघ की यानी कि संसद की हिंदी और इंग्लिश हैं, जबकि राज्यों में यदि हिंदी इंग्लिश चाहें तो हिंदी इंग्लिश रख सकते हैं, या वो अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज जो भी उनकी राज्य भाषा जो ज़्यादातर लोगों के द्वारा वहाँ पे बोली जा रही है उसको भी वो अपनी राजभाषा बना सकते हैं। तो इसमें नागरिकों को या जो सामान्य नागरिक हैं उनको नुकसान ना हो, तो इस बात का ध्यान रखा गया है कि भारत के किसी भी भाग में, भारत के किसी भी भाग से कोई भी व्यक्ति, किसी भी भाषा बोलने वाला व्यक्ति, किसी भी भाषा को बोलने वाला व्यक्ति अपने यहाँ के या किसी और जगह के किसी भी विभाग में, किसी भी डिपार्टमेंट में जाके किसी भी भाषा में आवेदन लिख सकता है। मान लीजिए वो हिंदी में, हिंदी भाषी राज्य में आके अपनी तमिल में भी आवेदन दे सकता है, या हम तमिल नाडु में जाके अपनी हिंदी भाषा में भी कोई भी आवेदन लिख के दे सकते हैं किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस ऑफिस में। और वो जो गवर्नमेंट ऑफिस है, वो जो विभाग है, वो जो डिपार्टमेंट है, वो हमें सिर्फ इस बात, इस ये कहकर हमारे आवेदन को मना नहीं कर सकता, हमारे आवेदन को लेने से इनकार नहीं कर सकता कि आपने जिस भाषा में हमें ये लेटर दिया है, जिस भाषा में आपने हमें ये कार्य दिया है, वो हमारे यहाँ की आधिकारिक भाषा नहीं है। यानी कि आप किसी भारत के कोई भी नागरिक किसी भी जगह में, भारत के देश के किसी भी भाग में, किसी भी विभाग में अपनी भाषा में अपना कार्य दे सकता है, अपना आवेदन दे सकता है और उसे उस विभाग के द्वारा मना नहीं किया जाएगा। सिर्फ ये कहकर कि आपने जिस लैंग्वेज में हमें लेटर दिया है, जिस आवेदन दिया है, वो हमारे यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है, हमारे यहाँ की आधिकारिक भाषा नहीं है। अर्थात आपको जो भी लैंग्वेज आती है, आप उस लैंग्वेज, आप उस भाषा में अपना आवेदन दे सकते हैं और सामने वाले को, उस विभाग को, उस डिपार्टमेंट को उसे स्वीकार करना होगा, एक्सेप्ट करना होगा। ये अनुच्छेद 350 कहता है, जहाँ पे सामान्य नागरिकों के लिए इस बात का ध्यान रखा गया है कि उन्हें आधिकारिक भाषा के प्रयोग से कोई प्रॉब्लम ना जाए, यानी कि जो आधिकारिक भाषा है वो किन के लिए है? वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के लिए, लेकिन हम लोगों के लिए नहीं है। हम चाहें तो जिस भी भाषा में या जिस भाषा में कंफर्टेबल है, जिस भाषा में हम ज़्यादा अच्छे हैं, जो भाषा में ज़्यादा अच्छे से आती है, उस भाषा में अपन आवेदन कर सकते हैं और उसका सोल्यूशन ले सकते हैं और कोई भी हमें इनकार नहीं कर सकता। इसके साथ ही दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन बता दूं कि आपको पता ही होगा कि लगभग लगभग पचपन करोड़ लोग भारत में ऐसे हैं, वन थर्टी फाइव या वन थर्टी में से ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट लोग ऐसे हैं जो हिंदी भाषा को कहीं ना कहीं समझते हैं और बोलते हैं और बोल भी लेते हैं और समझ भी लेते हैं, ठीक है। लेकिन लगभग 45 करोड़ यानी कि 45 करोड़ लोग ऐसे हैं जो हिंदी भाषा ही बोलते हैं, यानी हिंदी भाषी लोग ही हैं, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी इंपॉर्टेंट है या कितने ज़्यादा लोगों के द्वारा, कितने ज़्यादा लोगों द्वारा हिंदी भाषा बोली जाती है और क्यों ये बोली जाती है। और दोस्तों इसके साथ ही तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि हिंदी भाषा लोग कितने ज़्यादा, 130 करोड़ में से 55 करोड़ लोग हिंदी भाषा को बोल रहे हैं, समझ रहे हैं, और सिर्फ 45 करोड़ लोग तो ऐसे हैं जो सिर्फ हिंदी भाषा को ही जानते हैं और हिंदी भाषा ही बोलते हैं, उन्हें दूसरी भाषा नहीं आती है, ठीक है दोस्तों। तो ये कुछ आर्टिकल्स थे जिन्हों-, जिन्होंने या जिनसे हिंदी भाषा के इंपॉर्टेंस का पता पड़ता है कि हिंदी भाषा भारत में कितनी इंपॉर्टेंट है, कितनी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये संघ की एक आधिकारिक भाषा और संघ मतलब जो उसको पूरे भारत में इंप्लीमेंट किया जा सकता है, ये संघ पूरे भारत का होता है, तो पूरे भारत के लिए जो संघ है वहाँ पर हिंदी भाषा का ऑफिशियल दर्जा दिया गया है या आधिकारिक दर्जा दिया गया है। और दोस्तों आ, आपको कुछ और बता दूं कि स्टार्टिंग कैसे हुई, तो इसकी स्टार्टिंग दोस्तों कुछ ऐसे होती है कि होता क्या है कि जब आ, हमारा संविधान निर्माण तैयार हो रहा था, जब हमारा संविधान बन रहा था, तो चौदह सितंबर तो चौदह सितंबर 1949 को इसको देवनागरी लिपि में लिखा गया था, ठीक है। चौदह सितंबर 1949 को देवनागरी लिपि में लिखा गया था संविधान को। उसके बाद क्या हुआ कि फिर हमारे जवाहरलाल नेहरू पीएम ने, जो हमारे पीएम जी थे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने क्या किया कि इस आ, आ, कह सकते हो आप ऐतिहासिक दिन को यादगार बनाने के लिए या इस दिन को यादगार रखने के लिए चौदह सितंबर 2003 से, चौदह सितंबर दो हज़ार सॉरी चौदह सितंबर उन्नीस सौ तिरपन से इसको मनाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। चौदह सितंबर उन्नीस सौ तिरपन से हर साल चौदह सितंबर को इसको मनाना स्टार्ट कर दिया, इसको सेलिब्रेट करना स्टार्ट कर दिया। और हर साल अब चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है पूरे भारत में, हर साल चौदह सितंबर को तो हिंदी दिवस मनाया जाता है और ये उन्नीस सौ तिरपन से लगातार मनाया जा रहा है और मनाता जाए जाएगा। तो ये इसकी कुछ बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो कॉन्स्टिट्यूशन से दिए गए हैं, जो संविधान से दिए गए हैं। हिंदी भाषा को कुछ संरक्षण प्रोवाइड कराए गए हैं, कुछ आ, कुछ रिजर्वेशन दिए गए हैं जाकि हिंदी भाषा का इंपॉर्टेंस जो है बनी रहे और हिंदी भाषा जो है उसका एक औचित्य बना रहे यहाँ पे, जबकि राष्ट्रभाषा नहीं, लेकिन हाँ एक आधिकारिक भाषा है जो हमेशा रहेगी और बनी रहेगी। और जब भी किसी राज्य को केंद्र से संपर्क करना होगा तो उसे हिंदी में ही करना होगा, लेकिन भारत जो भारत के लोग हैं, जो नॉर्मल लोग हैं, साधारण लोग हैं, उनके लिए ऑफिशियल लैंग्वेज में कोई भी बैरियर नहीं होगा, वो कभी भी किसी भी लैंग्वेज में अपना आवेदन दे सकते हैं। तो इसके साथ ही हम वीडियो को समाप्त करता हूँ दोस्तों। I hope कि आपको वीडियो और इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। और इसके साथ ही आप सभी को हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों। हम क्योंकि हिंदी भाषी लोग हैं तो हमें हिंदी दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं, आप सभी को हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और इसी के साथ आपको मुझे लगता है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो पसंद आई तो इसे प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी जो मैंने आपको प्रोवाइड कराई है आर्टिकल्स के थ्रू, अनुच्छेद के थ्रू और अपनी कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू कि कैसे कैसे कहाँ कहाँ उसको संरक्षण और रिजर्वेशन दिया गया हमारी हिंदी भाषा को, तो इसे प्लीज़ लाइक करें, क्योंकि हम हिंदी भाषी हैं, हिंदी भाषा पर हमें गर्व है और रहना भी चाहिए दोस्तों, सबको अपनी मातृभाषा पर गर्व होता है। तो इसी के साथ अपनी लास्ट बात बोलता हूँ कि आप सभी को फिर से एक बार हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। धन्यवाद। कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में। धन्यवाद। और अपने चैनल को हमारे दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर दें, यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें।